कार मैं श्वीता और आप देख रहे हैं न्यूस फॉनिशन खबर मौसम से जुड़ी है जो हम मौसम का ताज़ा अपडेट लेकर हम हाजिर हो गए हैं राजधानी पटना समेथ बिहार के कई जिलों में मौसम को लेकर रड़ जारी किया गया है मौसम बिभाग की तरफ से ये ज्यानकारी दी गई है कि आने वाले दिनों में बिहार के कई जिलों में काफी जादा कड़ाके की ठंड पढ़ने वाली है यहां तक कि शीत लहर को लेकर भी मौसम बिभाग ने अलड़ जारी किया है तो चलिए हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं कि बिहार के किन जिलों में कड़ाके की ठंड पढ़ने वाली है और आने वाले दिनों में ठंड का कहर कैसा रहने वाला है वासियों को दिसंबर वाली ठंड सताने लगी है बिहार में फिलहाल ठंड का जोर अभी शरम पर है रविवार को राज के 10 शेहरों का पारा 10 डिग्री सिल्सियस से नीचे पहुँच गया है अगर हम बात पटना करें तो पटना समेट 23 शेहरों के नियुंतम तापमान में गिरावर दर्च की गई है मौसंब भाग के पुर्वानुमान के अनुसार अगले 7 दिनों तक लोगों को ठंड में राहत नहीं मिलने वाली है इसके बाद 24 दिसंबर से ठंड में हलकी कमी आएगी मौसंब विज्यान केंद्र के अनुसार राज के उत्तर पश्मी हवाओं का प्रभाव सतह से 5.8 किलो मीटर उपर तक बना हुआ है इनके प्रभाव से राज भर में रात और सुबर ठंडी वाली गुजर रही है लोग कडाके की ठंड महसूस कर रहे है शाम ढलते ही लोगों को ठंड सताने लग रही है हाला की दिन में धूप फिलहाल राहत है पच्छुआ हवा का प्रभाव भी जारी है पटना सहीद प्रदेश के जादा तर शेहरों में 24 दिसंबर के बाद नियुंतम और अधिक्तम तापमान में व्रद्धी होने का पुर्वानुमान है जिस कारण ठंड में अभी कमी आएगी लोगों को रहत मिलेगी वहीं अगले साथ दिनों के दुरान मौसम में कोई विशेस बदलाव नहीं होगा जिस कारण ठंड बढ़ने की भी कोई संभावना नहीं है इस मौसम का सबसे कम नियुंतम तापमान 6 दशमलव 5 डिग्री सेल्सियस सबोर में शनिवार को दर्च किया गया पतना सईथ प्रदेश के 10 शेहरों को अधिक्तम तापमान में गिरावट और एकी शेहरों के तापमान में बढ़ोतरी हुई है सुबह में घना कोरा देखने को मिल रहा है जोसे विजबलिटी भी प्रभावित हुई है लोगों को यातायात में काफी जादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है प्रदेश का ओसत 24 घंटे के दोरान राज का मौसम सुष्क बना रहेगा और बिहार में अधिक्तम वनिंतम तापमान में किसी विशेश परिवर्तन की संभावना नहीं है धुंद के चलते बच्चे बुजुर्गों को सास की तकलीफ हो रही है साथी साथ राजधानी पटना का हाल सबसे बुरा है वायू की अगर हम गुणवंता की बात करें तो लगातार कई दिनों से 400 से उपर पहुँच गया है गया पुर्णिया अररिया भागलपूर आरा मुजफरपूर का भी मौसम बभाग की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि 24 दिसंबर के बाद मौसम में थोड़ी रहा देखने को मिलेगी लेकिन फिलहाल ठंड का कहर ऐसे ही बरपता हुआ नजर आएगा आने वाले दिनों में मौसम को लेकर क्या कुछ अपडेट जारी किया जाएगा मौसम बभाग की तरफ से हम आपको अपने वीडियो के जरिये बताते रहेंगे फिलहाल के लिए मौसम में इतना ही